हेलो, नमस्ते। आज मैं फिर नई वीडियो के साथ आ गई हूँ। ठंडे टाइम में, इसलिए गर्मा गर्म मटर पनीर की सब्ज़ी खाएँगे। मैंने यहाँ पे गैस पे तवा रखी है। मैंने दो चम्मच oil डाल दी हुई है। अभी oil को थोड़े गर्म होने देंगे। अभी इस टाइम हमें यहाँ पर पनीर को डालनी है। मैंने 250 ग्राम पनीर ली हुई है। मैंने इसको छोटे छोटे से पीसेस में काटी है, क्योंकि छोटे छोटे पीसेस में होने से मसाला अच्छे से अंदर तक जाएँगे। अभी दो मिनट हो गई है खुले करके फ्राई करने है इसको। दो मिनट के बाद थोड़ा सॉफ्ट ही है अभी भी। ज़्यादा क्रंची नहीं करनी है, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखनी है। इसलिए अब फिर दो मिनट ऐसे रख देंगे, ऐसे करके रख देंगे। अभी दो मिनट के बाद फिर पलटाएँगे। आप साइज़ में पीस बड़े बड़े भी ले सकते हो, लेकिन मैंने छोटे छोटे क्यूब्स ली हुई है। अब ये देखिए, चार मिनट हो गए तो एक साइड में थोड़ा ब्राउन आ गया। अभी इसको दो साइड से ब्राउन करना ज़रूरी नहीं है। वन साइड ब्राउन होने से ऊपर का साइड में सॉफ्ट होंगे, नीचे के साइड में थोड़ा सा ड्राई होंगे। ये देखिए, अभी और एक मिनट के बाद अभी पनीर पूरा सॉफ्ट है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। ज़्यादा हार्ड होने से मसाला अंदर नहीं घुसेंगे। अभी इसको निकाल देते हैं एक प्लेट पे, इसको खाली कर देंगे। अभी इसी तवा में हमें मटर को भी फ्राई करने हैं। ये देखिए, मैंने फ्रेश मटर ली है, एक बॉल लिया था, हंड्रेड ग्राम्स मटर है ये। अभी इसको पाँच मिनट तक ढक के पका लिया। देखिए, पाँच मिनट के बाद में इसका टेस्टर चेंज हो गया। अभी इसको भी निकाल देंगे एक बॉल में। क्रंची हो गए मटर, देखिए। अभी इसी पैन में हम फिर दो चम्मच oil डालेंगे। मैं थोड़ा oil ज़्यादा ले रही हूँ, आप कम ज़्यादा देख लीजिए। यहाँ पर Garam Masala में मैंने tehpta एक लिए है और दालचीनी एक टुकड़े और दो गोल मरीच और एक Hari elaichi और दो long. ठंड का मौसम है, इसलिए थोड़ा Garam Masala खाना भी अच्छी बात होते हैं। और मैंने यहाँ पे साबुत जीरा डाली हुई है एक चम्मच। इसको सब मिक्स कर देंगे अच्छे से। अच्छे से मिक्स हो गई है। अभी यहाँ पर हम डालेंगे हरी मिर्च। मैं थोड़ा स्पाइसी बना रही हूँ, इसलिए मैंने पाँच छः कली ली है। और आप ये स्पाइसी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे गार्लिक चॉप करके डाली हुई है। मैं यहाँ पे अदरक को स्किप कर रही हूँ, आप चाहे तो अदरक भी डाल सकते हो। ऐसे करके अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा ब्राउन होने तक करनी है।
और मैंने यहाँ पे फाइन चॉप बड़े बड़े साइज़ की दो प्याज ली है। मैं थोड़ा ज़्यादा ही प्याज यूज़ कर रही हूँ इस सब्ज़ी में, क्योंकि अच्छे बनते हैं प्याज ज़्यादा। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं प्यूरी बना के, लेकिन मैं इस तरह से बना रही हूँ। पाँच मिनट के बाद प्याज देखिए सॉफ्ट हो गई है। इस टाइम हमें यहाँ पर टमाटर को भी डालनी है। टमाटर को भी अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो यहाँ पे भी आप ग्राइंड करके डाल सकते हैं टमाटर, लेकिन सब्ज़ी ऐसे टेस्ट बनते हैं अच्छे से फाइन चॉप करके मसाला यूज़ करने से। अभी यहाँ पर हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल दी है और धनिया पाउडर हाफ़ टी स्पून और जीरा भुना हुआ हाफ़ टी स्पून और red chilli powder half teaspoon और Garam Masala half टी स्पून। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको ऐसे मिक्स करके फिर भुननी है दो मिनट तक, क्योंकि हमें यहाँ पर पानी थोड़ा सा भी यूज़ नहीं करनी है, इसलिए अच्छे से पकना चाहिए। अभी इस टाइम नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार एक चम्मच। नमक डालने के बाद हमारा यहाँ पे टमाटर से थोड़ा पानी निकलेंगे, तो वही पानी से हमारा मसाला अच्छे से पकेंगे। तो इसको ढक के फिर दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, अच्छे से ऐसे मिक्स करके रख के इसको ढक्कन लगा के दो मिनट तक रेस्ट करने देंगे। ये लो फ्लेम करके पकाना है इस मसाला को। देख सकते हैं आप, मैंने तेल क्यों ज़्यादा डाली, क्योंकि पानी यूज़ नहीं करनी है, इसलिए पकने के लिए मसाला तेल का ज़रूरत होती है। देखिए बिना पानी का मसाला इतने अच्छे से भून के तैयार हो गए। अभी यहाँ पर हम डालेंगे वो जो matar fry करके रखे हुए थे, उसको यहाँ पर डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको, क्योंकि यहाँ पर ये डालने के बाद थोड़ा सॉफ्ट बन जाएंगे मटर जो फ्राई करके रखे हुए थे। उसमें स्वाद बनने के लिए मसाला में भी भुनना होता है और पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा के छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद देखिए मटर और मसाला इतने अच्छे से मिल गया, इतना अच्छे से सॉफ्ट भी बन गया और टेस्टी यम्मी भी बन गया। ये देख सकते हैं। अभी यहाँ पर हमने जो पनीर को फ्राई करके रखे हुए थे उसको भी डाल देंगे। देखिए इतने सॉफ्ट बने हुए हैं पनीर अभी भी। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाला मटर सबको अच्छे से मिक्स करने हैं। आप एक बार ये सब्ज़ी बना के ज़रूर खाइए, बहुत टेस्टी है और सबको पसंद आएंगे ये सब्ज़ी। आप ये बच्चों को टिफ़िन में भी भेज सकते हैं, ऑफिस में टिफ़िन में भेज सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको अभी ढक्कन लगा के फिर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम करके रखेंगे। पाँच मिनट के बाद देखते हैं।
ये देखिए बन के तैयार हो गए मसालादार सब्ज़ी। अभी यहाँ पर हम डालेंगे हरी हरी फ्रेश धनिया पत्ता। इसके बाद सब्ज़ी में धनिया पत्ता नहीं डाला तो फिर स्वाद कहाँ से आएँगे? धनिया पत्ता तो ज़रूर डालना पड़ेंगे सब्ज़ी में। अभी धनिया पत्ते डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छा, आप हमेशा मेरा वीडियो को प्यार, हमेशा सपोर्ट बनाए रखें प्लीज़, और कमेंट, like, share, subscribe करना ना भूलें। आपका प्यार मुझे बहुत मोटिवेशन देते हैं। और अभी इसको मिक्स करके ढक्कन लगा के दो मिनट तक छोड़ देंगे। गैस को ऑफ कर दिया मैंने। ये देखिए सब्ज़ी हो गई तैयार। रोटी चावल के साथ में खाइए और इंजॉय कीजिए। और मैं फिर नई वीडियो के साथ आऊँगी। Thank you.